मुरादाबाद में स्कूली बच्चों को ले जा रही वैन में भीशन आग लग गई देखते ही देखते स्कूल वैन आग का गोला बन गई जानकारी के अनुसार हाथसे के समय वैन में 15 से अधिक स्कूली बच्चे सवार थे जिन्हें लेकर स्कूल वैन पंडित नंगला बाइपास पर स्थित दिल्ली ग्लोबल स्कूल लेकर जा रही थी तभी पंडित नंगला बाइपास पर रेलवे क्रोसिंग से पहले वैन में अचानक आग लग गई गनी मत्रही की वैन में गढ़बडी की आशनका होने पर ड्राइवर ने तुरंट सभी बच्चों को वैन से नीचे उतार दिया डिल्ली पब्लिक ग्लोबल स्कूल पंडित नंगला बाइपास पर मैफ्य कॉलेज की केंपस से संचालित होता है जानकारी के अनुसार ये वैन हनुमान मूर्ती के आसपास से बच्चों को लेकर स्कूल के लिए निकली थी तभी पंडित नंगला बाइपास पर रेलवे क्रोसिंग के पास इसमें कुछ खराबिया आ गई ड्राइव ने जितनी देर में बच्चों को वैन से नीचे उतारा इतनी देर में कार से आग की लप्ते उठने लगी देखते ही देखते पूरी वैन आग का गोला बन गई आसपास के लोगों की मदद से मिटी फेक कर आग पर काबू पाने की कोशिश की गई लेकिन तक तक पूरी वैन जल चुकी थी बता दे की मुरादाबाद में इस तरह के पहले भी कई मामले सामने आये हैं बिना फितनेस के चलती स्कूली बसों से बच्चों की जिन्दगी से खिलवार होता रहा है जबकि परिवाहन विभाग फितनेस के नाम पर केवल खाना पूरी करके अपने करतवे की इतिश्री करता रहा है